नेक्स्ट लॉ के बारे में पढ़ेंगे जिसे हम कहते हैं सेमीकंडक्टर लॉ। सेमीकंडक्टर लॉ का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है सेमीकंडक्टर चिप प्रोटेक्शन एक्ट 1984। इसे यूएसए में बनाया गया था। ये बेसिकली जो रजिस्ट्रेशन का वैलिडेशन होता है वो टेन ईयर्स का होता है और बेसिकली ये स्पेशली बनाया गया था इंटेल चिप के लिए कि जो भी चिप है उसका कोई डिस्ट्रीब्यूशन ना करे, उसे कोई रीयूज ना करे, मतलब इलीगली यूज ना करे, उससे कोई कॉपी ना करे, उसको कोई सेल ना करे या किसी को सेल करने के लिए ऑफर ना करे। तो इस this law provide right to owner of chip designs like Intel chip by Intels, no one can made such chip same layout as functioning of Intels. मतलब इंटेल्स की जो चिप है उसका ना तो कोई सेम लेआउट बना सकता है, ना ही उसकी कोई फंक्शनल जो फंक्शनिंग होती है उसको ये कॉपी कर सकता है, कोई भी नहीं कर सकता ओनर के अलावा। इसको बोलते हैं सुई जेनरिस लॉ। सुई जेनरिस का मतलब होता है यूनिक या अद्वितीय। अद्वितीय का मतलब हो गया कि ना तो कॉपीराइट में आता है ना ही पेटेंट लॉ में आता है, बल्कि इसका कॉम्बिनेशन हो सकता है या इसको अलग से बनाया गया है इसलिए इसे यूनिक लॉ या सुई जेनरिस लॉ कहते हैं। तो जो चिप क्या होता है, एक इंटीग्रेटेड सर्किट होता है, एक कह सकते हैं सेट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक सर्किट होते हैं जो बेसिकली सेमीकंडक्टर मटेरियल जैसे जर्मेनियम हो गया, आर्सेनिक हो गया, सिलिकॉन हो गया, उनसे बनाया जाता है और इसमें बहुत सारे ट्रांजिस्टर होते हैं। तो जो सिलिकॉन की चिप होती है बेसिकली किस लिए यूज होती है, ये डेटा को स्टोर करने के लिए होती है या कह सकते हैं इसमें प्रोसेसर भी रहता है। तो इसके बेनिफिट और पर्पज़ क्या है, पर्पज़ की बात करते हैं बेनिफिट की। तो पहला इसमें है कि exclusive right of owners of semiconductor chip mask work. Exclusive right चाहे तो कॉपीराइट में हो या आईपीआर में हो, सब में वही कहेंगे हम कि दूसरा इसको ना तो कॉपी कर सकता है, ना ही इसे इलीगली यूज कर सकता है, ना ही इसका जो भी ओनर का जो प्रोडक्ट है या चिप है दूसरा उसे सेल कर सकता है, ना ही किसी दूसरे के सेल करने के लिए ऑफर कर सकता है बिना परमिशन के जो भी ऑनर्स है। तो मतलब ओनर ही के पास ही अधिकार है कि वो उसको सेल कर सकता है, कॉपी मतलब बेच सकता है या कॉपी कर सकता है, जो भी चाहे वो ओनर के अंडरगट आता है। नेक्स्ट होता है इसमें इन्फ्रिंजमेंट। इन्फ्रिंजमेंट कब होता है, वायोलेशन। वायोलेशन का मतलब होता है कि यदि कोई इस तरह का कुछ टास्क करता है, मतलब उसको कॉपी करता है, इलीगली यूज करता है, तो उसके खिलाफ पेनाल्टी लगाई जा सकती है। ओनर उस जो भी मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है या चिप की सेलिंग हो रही है, चिप की सेलिंग हो रही है, उसको ये स्टॉप करा सकता है कोर्ट के कोर्ट के ऑर्डर के द्वारा, या उसके लिए उसे कुछ पेनाल्टी भी देनी पड़ सकती है। Owner can seek financial compensation, और ओनर जो हो सकता है वो उसके लिए मतलब पेनाल्टी का कोर्ट को जो भी उसको मिसयूज करेगा, इन्फ्रिंजेंटर कह सकते हैं या वायोलेटर कह सकते हैं, लेकिन जो ओनर है वायोलेटर से कुछ कंपनसेशन भी उसके लिए ले सकता है। और कोर्ट यहाँ तक कि एक ऑर्डर भी दे सकता है कि उसे जो चिप बनाई है उसको जब चाहे तब डिस्ट्रॉय भी किया जा सकता है। बस इसमें एक इसका कह सकते हैं अपवाद कह सकते हैं, एक्सेप्शन कह सकते हैं कि जो रिवर्स इंजीनियरिंग होती है चिप की, वो हमारी इन्फ्रिंजमेंट में नहीं आते। रिवर्स इंजीनियरिंग का मतलब क्या होता है कि उसका एक वीकनेस पता करना, मतलब क्या होता है, एक उसमें रिवर्स मेथड फॉलो किया जाता है कि पीछे से जो भी एक्टिविटी, लास्ट एक्टिविटी, फिर उसके बाद दूसरी एक्टिविटी को चेक किया जाता है, जिससे उसकी जो कुछ वीकनेस है या कुछ उसमें डिफेक्ट है उसे फाइंड किया जाता है। तो इसको हम इन्फ्रिंजमेंट में नहीं जानते या वायोलेशन में नहीं डाला जा सकता, ये इसका एक एक्सेप्शन होता है। तो सेमीकंडक्टर जो लॉ होता है, ये ऐसे कह सकते हैं, ये स्पेशली चिप के लिए बनाया गया था, 1984 में बनाया गया था। और जो आईसी चिप होती है उसके सेलिंग, डिस्ट्रीब्यूशन, कॉपी और इलीगली यूज पे जो भी ओनर्स है वो एक्शन ले सकता है, उसके लिए बनाया गया था। बेनिफिट की बात करते हैं, बेनिफिट की या पर्पज़ की, तो जो भी ओनर्स होता है उसको एक्सक्लूसिव राइट होता है कि जो सेमीकंडक्टर चिप है उसका मास्क वर्क करे या जो भी अदर कोई एक्स गड़बड़ करता है तो उसके खिलाफ एक्शन ले सकता है। वही इसमें नेक्स्ट है इन्फ्रिंजमेंट। इन्फ्रिंजमेंट में इसमें ऑप्शन पड़ा वायोलेशन कह सकते हैं इसको इन्फ्रिंजमेंट में, कि यदि कोई वायोलेट करता है, चिप को मिसयूज करता है, तो जो ओनर्स है वो उसे पेनल्टी ले सकता है या जो भी वायोलेटर है उसे पेनल्टी दे सकती है, देना पड़ सकता है कोर्ट को या जो भी ओनर्स है उसको, या फिर जो कोर्ट के पास भी अथॉरिटी है कि वो जो इन्फ्रिंजमेंट चिप बनाई गई हैं उन्हें वो डिस्ट्रॉय करवा सकता है। इसका एक अपवाद है कि जो रिवर्स इंजीनियरिंग होती है चिप की वो हमारी वायोलेशन के अंतर्गत नहीं आती है। मतलब रिवर्स इंजीनियरिंग में क्या करते हैं हम कि उसमें जो भी चिप बनाया गया है उसमें वीकनेस फाइंड करते हैं।